तो आज हम शुरू कर रहे हैं with page number 101 word problem. पढ़ो जी। ऑर्गेनिक कंपाउंड ए का फॉर्मूला है C eight H eight O, form से orange red PPT with DNP, form yellow PPT with iodine. तो मैंने आपसे कहा था कि यहाँ तक अंडरलाइन करो। ये क्वेश्चन का फ्रेम ऐसा है कि ये क्वेश्चन यहीं तक अपने आप में सॉल्व हो जाता है और हिंट रिक्वायर्ड ही नहीं है, क्योंकि जब हम सुनते हैं C eight H eight O है तो हम देखते हैं कि कार्बन जो है वो छः या उससे ज़्यादा है, कार्बन हाइड्रोजन की संख्या लगभग सेम है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ये बेंजीन वाला कंपाउंड है। बेंजीन अगर अकेली होती तो फॉर्मूला होता सी सिक्स एच सिक्स, और इसमें टोटल आठ कार्बन है, इसका मतलब कहीं ना कहीं बेंजीन से कुछ हटेगा और कुछ लगेगा। डीएनपी टेस्ट आ रहा है, डीएनपी टेस्ट आने का मतलब हो गया कि या तो ये एल्डिहाइड है या ये कीटोन है, और आयोडोफॉर्म टेस्ट भी आ रहा है। आयोडोफॉर्म टेस्ट का तो मतलब पक्का ही हो गया कि ये कीटोन है और कीटोन भी मिथाइल कीटोन है, कि ग्रुप कौन सा होगा उसमें सी ओ सी एच थ्री। तो फॉर्मूले की समझ से मैंने देख लिया कि इसमें बेंजीन है, टू फोर डीएनपी से देख लिया कि ये एल्डिहाइड है या कीटोन है, और आयोडोफॉर्म टेस्ट से ये देख लिया कि ये मिथाइल कीटोन है। इसका मतलब अगर मैं सिर्फ बेंजीन और मिथाइल कीटोन को ही सेट करूँ तो जो फॉर्मूला इसने दिया था वो कंज्यूम हो गया, क्योंकि बेंजीन पे कुछ लगा है तो C six H five C O C H three. Carbon गिने तो कार्बन आठ है, कार्बन आठ है, हाइड्रोजन भी आठ है और ऑक्सीजन एक है। आगे लिखा हुआ है इसने जो हिंट है वो हालाँकि किसी काम के नहीं है कि टॉलेंस टेस्ट नहीं देता क्योंकि ये एल्डिहाइड ग्रुप नहीं है, फेलिंग टेस्ट नहीं देता, एल्डिहाइड ग्रुप नहीं है, bromine water test, Baeyer test जो एल्कीन के टेस्ट हैं वो भी नहीं देता ये। Drastic oxidation with chromic acid it give carboxylic acid having formula. अब हम इसकी ऑक्सीडेशन कर सकते हैं और मैं हमेशा कहता हूँ कीटोन जब ऑक्सीडाइज होती है तो टूटती है, और क्योंकि ये एरोमेटिक कीटोन है तो ये वाला बॉन्ड ब्रेक नहीं करेगा, यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करेगा, बेंजीन सीओ का बन जाएगा बेंजोइक एसिड और सी एच थ्री का बन जाएगा सी ओ टू। आपसे पूछा था कि आइडेंटिफाई ए एंड बी, तो ये ए और बी हो गए आपके। बनाओ। रिएक्शंस मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, वो मेरे पैकेज में मैंने कर रखी है, मैं सिर्फ एक ऊपर ऊपर से रिवीजन करवा रहा हूँ क्योंकि आपकी रिवीजन क्लासेस हैं ये। हर एक रिएक्शन क्लास पैकेज में कवर किया, वो वहीं देखना है।
एक बार ये रिवीजन का फ़ेज़ खत्म हो जाएगा तो जो सेकंड फ़ेज़ ऑफ़ रिवीजन है जिसमें हमने असर्शन रीजनिंग ऑब्जेक्टिव उसके साथ मैंने बहुत सारी वर्ड प्रॉब्लम भी डाल दी है बिकॉज़ काफ़ी बच्चे मुझे व्हाट्सअप करते हैं कि वर्ड प्रॉब्लम का भी एक असाइनमेंट और दे दो। तो जो सेकंड फ़ेज़ ऑफ़ रिवीजन होगा उसमें वर्ड प्रॉब्लम की भी प्रैक्टिस काफ़ी करा देंगे। जितने सैंपल पेपर्स हैं उनमें जहाँ भी दे रखी है वर्ड प्रॉब्लम मैंने सारी इकट्ठी कर दी है, तो उसका भी आपको और अच्छा एक्सपीरियंस मिल जाएगा, नए नए क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएँगे, ताकि आप, ये सब मेंटल प्रिपरेशन है, दिमाग को तैयार कराना है और कुछ नहीं है। अगला क्वेश्चन आ रहा है पेज 102 पे। An organic compound with the molecular formula C9H10O। तो कार्बन हाइड्रोजन की संख्या लगभग सेम है और कार्बन 6 या उससे ज़्यादा है, इसका मतलब बेंजीन कंपाउंड तो हो ही गया, कहीं ना कहीं बेंजीन तो इसमें है ही। बाकी हिंट पकड़ते हैं। Two four D N P derivative बना रहा है, इसका मतलब या तो एल्डिहाइड है या कीटोन है। टॉलेंस टेस्ट दे रहा है मतलब एल्डिहाइड है। कैनिजारो दे रहा है मतलब बेंजल्डिहाइड है, क्योंकि बेंजल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता और कैनिजारो रिएक्शन वही लोग दिखा सकते हैं जिनमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता। On vigorous oxidation it gives benzene One two di carboxylic acid. इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पे कुछ लगा हुआ है। टोटल कार्बन आपके पास नौ थी, उसमें से सात आपने यूज़ कर लिए। कितनी रह गई? दो। तो दो कार्बन का एल्काइल ग्रुप आपने लगाया। बेंजीन में छह कार्बन होती हैं। बेंजीन में छह हाइड्रोजन होते हैं। छह में से दो हाइड्रोजन हट गए, तभी कुछ लगा तो चार रह गए। एक एल्डिहाइड लग गया और एक लग गया C H two C H three अगर आप ऐसे काउंट करो तो number of carbon atom nine पूरे हो गए हैं, हाइड्रोजन चार, पाँच, दो, सात और तीन, दस हो गए और ऑक्सीजन एक हो गई है। इसका मतलब ये कंपाउंड है और आपको पता है यहाँ पे डबल ऑक्सीडेशन हुई है। कहावत, एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन पे कार्बोक्सिलिक बनता है और बेंजीन पे चाहे कितनी ही बड़ी कार्बन की चेन क्यों ना लगी हो, ऑक्सीडेशन पे हमेशा बेंजाइक बनता है। बनाओ।
अगला क्वेश्चन है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड ए है, उसका फॉर्मूला है C eight H sixteen O two was hydrolyzed with dilute sulfuric acid to give carboxylic acid and alcohol. Oxidation of C with chromic acid produce B, C dehydration give but-1-ene. Find the equation. तो बोर्ड के लिए भी यही है, जब इतना सारी कॉम्प्लिकेशन हो तो सबसे अच्छा ये रहता है कि आप पहले फ्लो चार्ट बना लो। ये तो चलो आपका करा हुआ क्वेश्चन है, आप रिवाइज कर रहे हो, बट एज अ अननोन क्वेश्चन आएगा तो फ्लो चार्ट के बिना कोई कर ही नहीं सकता एक्चुअली। बी CARBOXYLIC ACID है और सी अल्कोहल है। सी की ऑक्सीडेशन पे बी बन रहा है और सी की डिहाइड्रेशन पे ब्यूट वन ईन बन रही है। फाइंड द इक्वेशंस इन्वॉल्व। तो पहली चीज तो यही है कि एल्कीन में चार कार्बन है, डिहाइड्रेशन से सिर्फ पानी का लॉस होता है, इसका मतलब अल्कोहल में भी चार कार्बन है।
प्राइमरी अल्कोहल की ही ऑक्सीडेशन से CARBOXYLIC ACID बनाया जा सकता है, इसका मतलब ये प्राइमरी अल्कोहल है। ऑक्सीडेशन जब होती है प्राइमरी अल्कोहल की तो जो कार्बोक्सिलिक बनता है उसमें नंबर ऑफ कार्बन सेम रहती है, मतलब इसमें भी चार कार्बन है, इसमें आठ कार्बन है, तो कार्बन सारे के सारा हिसाब किताब समझ में आ गया। क्योंकि ये लीनियर एल्कीन है, क्योंकि चार कार्बन की एल्कीन ये भी तो हो सकती थी, करो विचार, ये भी हो सकती थी। अगर ऐसा होता तो क्या हो जाता, ब्रांचिंग। लेकिन आपको क्या मिली हुई है, लीनियर। इसका मतलब अल्कोहल भी क्या रहा होगा, लीनियर। इसका मतलब अल्कोहल का फॉर्मूला होगा C H three C H two C H two C H two O H. इसकी डिहाइड्रेशन करवाई, ओ एच चला गया, सात वाली कार्बन से एच चला गया और ये एल्कीन बन गई। ढांचा रिमेन सेम। अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से बना एसिड और एसिड प्लस अल्कोहल बनते हैं एस्टर में पानी डाल के। इसका मतलब ये जो हमारा कंपाउंड है ये एस्टर रहा होगा। लिखो जी।
लास्ट क्वेश्चन है इसमें पेज 104 पे। इस क्वेश्चन में पहले निकालना पड़ेगा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, उसके स्टेप्स लगेंगे। पहले निकालना पड़ेगा एम्पेरिकल फॉर्मूला। एम्पेरिकल फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ मोल्स, मोल्स की ratio, simple molar whole number ratio. Mole निकालने का फॉर्मूला होता है given mass divide by molar mass. Carbon का जो परसेंटेज दे रखी है वो उसका गिवन मास है। ऐसे ही जो हाइड्रोजन आपको परसेंटेज दे रखी है वो गिवन मास है, क्योंकि 100 ग्राम में कितना हो गया। यहां से ऑक्सीजन का मास निकल जाएगा, लिखो साथ साथ। कुछ गलती क्या लग रही है, 16 आएगा। So empirical formula is simple molar whole number ratio of elements present in the compound. एक कंपाउंड में कितने एलिमेंट्स हैं उनकी क्या simple molar whole number ratio है, that is empirical formula.
Empirical mass, molar mass, N की वैल्यू। तो कंपाउंड का फॉर्मूला आ गया C five H ten O. बाकी हिंट्स पकड़ते हैं। अब इसका स्ट्रक्चर पता लगाते हैं, उसके हिंट्स आ रहे हैं। वो कह रहा है कि ये कंपाउंड टॉलेंस टेस्ट नहीं देता, मतलब एल्डिहाइड नहीं है। सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ पीपीटी बनाता है, इसका मतलब कार्बोनाइल ग्रुप तो है इसके अंदर, तो कीटोन होगा। पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट भी देता है, मतलब पक्का बात है कि कीटोन ही है। तो एक सिंपल कीटोन पाँच कार्बन की जो आयोडोफॉर्म टेस्ट दे रही है, उसमें C H T C O group तो आएगा ही आएगा। और क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि जब इसकी विगरस ऑक्सीडेशन करवाई है तो ऐसा करने पे इथेनॉइक और प्रोपेनॉइक दो एसिड बने। आपको पता है कीटोन जब ऑक्सीडाइज होती है तो टूटती है, तो एक दो कार्बन का हिस्सा बना है, एक तीन कार्बन का हिस्सा बना है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे तीन कार्बन का एक ग्रुप लगा रहा होगा विच इज प्रोपाइल। कीटोन जब ऑक्सीडाइज होती है तो टूटती है, और एलिफेटिक कीटोन है तो उसमें पॉप ऑफ रूल लगेगा। पॉप ऑफ ये कहता है कीटोन अगर अनसिमेट्रिकल है, एलिफेटिक है, तो सीओ हमेशा छोटे एल्काइल ग्रुप के साथ रहना चाहिए, क्योंकि ये स्मॉलर एल्काइल ग्रुप है तो जब ये क्लीवेज होगी तो सीओ छोटे ग्रुप के साथ रहेगा, एक हिस्सा दो कार्बन का बन जाएगा और एक हिस्सा तीन कार्बन का बन जाएगा, जिससे ये देखने को मिला। बना लो।
एनसीईआरटी में एस्टेरिफिकेशन का मैकेनिज्म था।
क्या कर रखा है?
एस्टेरिफिकेशन का।
मुझे मुझे ही नहीं आता तो मैं क्या कराऊँगा? वो इतना रद्दी दिया हुआ है कि उसे हम कराते ही नहीं है। कोई पढ़ के देखा है? पढ़ा था? जो समझ जाए उसको सौ रुपये। <laughs> बिल्कुल ही बकवास दिया हुआ है बेटे। पीछे पच्चीस साल से दिया हुआ है, उसी को नहीं कराते बस हम। उसके अलावा कोई भी मैकेनिज्म तुझे नहीं मिलेगा पैकेज में जो ना कराया हो। बहुत ही नॉनसेंस तरीके से वो लिखा हुआ है। एक बार करवाया था कि बच्चों की याददाश्त चली गई थी, फिर उन्हें घर रख के छोड़ने गया था। <laughs> यहाँ पे CARBOXYLIC ACID खत्म होता है रिवीजन क्लासेस में।